उधारण 6 कक्षा दस्वी की टेस्ट परिक्षा में मोहन के गडित और विज्ञान विश्यों में प्रापतांकों का योग 28 है यदि उसका गडित का प्रापतांक पहले से 3 अधिक और विज्ञान का प्रापतांक पहले से 4 कम हो जाये तो उसके दोनों विश्यों के प्राप्तांग को का गुणनफल 180 हो जाता है गडित और विज्ञान विश्यों में मोहन के प्राप्तांग ग्यात कीजिए हल यदी मोहन को गडित में एक्स अंक मिले एक्स अंक मिले हो तब उसके विज्ञान विश्यों के अंक बराबर अठाईस रिण एक्स होंगे जब मोहन को गडित में पहले से तीन अंक अधिक मिले तब उसको तब उसके गडित के अंक बराबर एक्स धन तीन होगा और विज्ञान में पहले से चार अंक कम मिले तब उसके विज्ञान के अंक बराबर 28 रिण एक्स रिण चार होगा चुकि उसके गडित और विज्ञान के इन अंको का गुड़न फल बराबर एक्सो असी ये दिया है इसी लिए एक्सधन तीन जब मुहन को गडित से पहले से तीन अंक अधिक मिले तब उसके गडित के अंक एक्सधन तीन है और विज्ञान में पहले से चार अंक कम मिले तब उसके विज्ञान के अंक 28 रिन एक्स रिन चार इनका गुड़न अंक हमारा एक्सो असी है गडित और विज्ञान के इन अंकों का गुड़न फल एक्सो असी है दिया है इस तरह से प्राश्न अनुसार से इस तरह हुआ या अब हम इसे एक्स धन तीन लिखेंगे और दूसरे कोश्टक को हल करेंगे 28 में 4 को घटाएंगे तो हमें 24 पराप्त होंगा 24 रिन एक्स बराबर एक्सो असी या इसको गुणा करेंगे हम तो गुणा करने के लिए हम पहले एक्स लेंगे और फिर 24 रिन एक्स दूसरे कोश्टक को सामने लिखेंगे इसके और फिर धन तीन या वला और फिर 24 रिन एक्स कोश्टक में लिखेंगे बराबर एक्सो असी या कोश्टक को खोलेंगे तो 24 एक्स रिन एक्स की घाथ दो धन 24 तिया 72 तर और तीन को रिण एक्स के गुणा करने पर रिण 3 एक्स बराबर 180 या रिण एक्स की घाद 2 और 24 एक्स और रिण 3 एक्स बराबर धन 21 एक्स और उस तरह से 180 का पक्षांतर हम करेंगे अधर तो 180 का पक्षांतर करने पर हमें 72 रिण 180 बराबर रिण 108 प्राप्त होंगा बराबर 0 आगे देखते हैं पिछले प्रिष्ट में हमने देखा था रिण एक्स की घाद 2 धन 21 एक्स रिण 108 बराबर 0 अब रिण 1 को दोनों पक्षों में रिण 1 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा एक्स की घाद 2 रिण 21 एक्स धन 108 बराबर 0 आगे सुचित करता चिन या 108 का हम गुणांक ग्याद करेंगे जिसके जिसका योग रिण 21 प्राप्त हो इसके लिए हम मध्यपद रिण 21 एक्स को तोड़ेंगे तो तोड़ के हम लिए से लिखेंगे एक्स की घाद 2 रिण 12 एक्स रिण 9 एक्स धन 108 बराबर 0 या पहले दोपदों मेंसे एक्स को उभाहनिश निकालेंगे तो एक्स रिण 12 और यहां रिण 9 का उभाहनिश निकलेंगा तो एक्स और 9 निया 108 तो रिण 12 बराबर 0 या एकस रिण 12 और इसको हम उभहनिश निकालेंगे दोनों पाद से एकस रिण 12 तो हमें 6 बचेंगा दूसरे कोष्टक में एकस रिण 9 बराबर 0 या एकस रिण 12 बराबर 0 या या एकस रिण 9 बराबर 0 या रिण 12 का पक्षांतर करेंगे तो एकस बराबर हमें 12 प्राप्त होंगा या रिण 9 का पक्षांतर करेंगे तो एकस का मान हमें 9 प्राप्त होंगा जब जब x बराबर हम 12 लेंगे तो हमारा जो प्राप्तांक है 28 रिन x गडित विज्ञान विशय के अंक 28 रिन x है इसमें हम x का मान 12 रखेंगे तो 28 में 12 को घटाएंगे तो हमें 16 प्राप्त होंगा जब x बराबर हम 9 लेंगे तो विज्ञान के आंक हमें उसमें 28 रिन x रखने पर 28 रिन 9 बराबर 19 प्राप्त हुआ इसलिए इसलिए जब मोहन को गणित में 12 अंक मिले हो तब विज्ञान में उसके प्राप्तांक 16 होंगे या उसे गड़ित में नौ अंक नौ अंक नौ अंक मिले मिले हो तब विज्ञान में विज्ञान के प्राप्तांक विज्ञान के प्राप्तांक 19 होंगे तो यह हमारे उधारन का हल है